hsgpc की नई कमेटी नहीं मंजूर, अलग इकतालीस सदस्यीय कमेटी बना रणनीति बनाएंगे झिंडा। एक जनवरी को श्री अकाल तख्त साहिब अमृत अमृतसर पहुंचेंगे और बड़े फैसले का ऐलान करेंगे। हरियाणा सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी hsgpc की पहली बैठक में गठित कार्यकारिणी को पूर्व अध्यक्ष जगदीश सिंह झिंडा के समर्थकों ने नामंजूर कर दिया। इसके लिए वीरवार को गुरुद्वारा छठी पातशाही में बैठक में शामिल झिंडा समर्थकों ने कहा, उन्हें प्रदेश की ओर से बनाई कमेटी मंजूर नहीं है। अब वह प्रदेश की सिख संगत के बीच जाएंगे और विचार विमर्श पर अलग से इकतालीस सदस्यीय कमेटी बनाएंगे। इस कमेटी के साथ नए साल के पहले ही दिन एक जनवरी को श्री अकाल तख्त साहिब अमृतसर पहुंचेंगे। इसके साथ ही किसी बड़े फैसले का ऐलान भी करेंगे। hsgpc प्रधान सहित अन्य पदाधिकारियों को चयन के बाद वीरवार को पूर्व अध्यक्ष जगदीश सिंह झिंडा ने बैठक बुलाई। इसमें विचार विमर्श के बाद पूर्व अध्यक्ष जगदीश सिंह झिंडा ने बताया कि संगत ने नई कमेटी को नामंजूर कर दिया है। इसके साथ ही अलग से इकतालीस सदस्यीय कमेटी बनाने का फैसला लिया गया है। बैठक में सदस्यों के चयन को लेकर वह चौबीस से इकतीस दिसंबर तक प्रदेश के सभी जिलों में बैठक कर संगत से विचार विमर्श करेंगे। इसके बाद एक जनवरी को इकतालीस सदस्यों के साथ अमृतसर में श्री अकाल तख्त पहुंचकर अगली रणनीति का ऐलान करेंगे। बैठक में hsgpc की पुरानी कमेटी के छत्तीस सदस्यों को बुलाया गया था। इनमें से पूर्व महासचिव जोगा सिंह, अपार सिंह, मंजीत सिंह डा, डाचर व बलवंत बलवंत सिंह फौजी सहित पांच ही सदस्य पहुंचे। उन्होंने कहा कि पुरानी कमेटी के छत्तीस सदस्यों में से आठ को नई कमेटी में सदस्य बनाया गया है। वह बैठक में नहीं पहुंचे। अगर वे इस कमेटी में आना चाहते हैं तो उन्हें प्रदेश सरकार की ओर से बनाई गई कमेटी से इस्तीफा देना होगा। इसके बाद संगत उन्हें नई कमेटी में शामिल करने का फैसला लेगी। इस मौके पर युवा सिख नेता हरमनप्रीत सिंह मौजूद रहे।